असलाम अलेकुम ग्रिप थियोरी के अंदर पॉइंट ग्रूप को डिस्क्स कर रहे थे प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर हमने सीवान सीएस और सी आई पॉइंट ग्रूप को डिस्क्स कर चुके हैं आज की इस लेक्चर के अंदर हमने पॉइंट ग्रूप डिस्क्स करना यह महरे बनने पार सेरम बेजी बजया, point group बनने रुट फोर पार क्वेक संग ही एसमेवटर्ञं इसमे एक ही तरह के समेपरिय आरेख्टरा के worrying, Are placed in same point group और placed इनको हम रख रहे होते हैं इन same point group एग ही point group के दे रख रहे होते हैं point group सब्सक्राइब आज जो हमने point group discuss करना इसकी heading देदो यह है cn cn point group point group अब CN point group कौन सा होता है काता है ऐसा group जिसके अंदर शिर्फ और सिर्फ CN, CN समराथ axis of symmetry महोजूद हो, इसके लाभग कोई उसके अंदर symmetry elements ना हो, इसको CN point groups कहेंगे. मोलीकूल। टा मोलीकूल। जो रखे रुछ शिर्फोर शिर्फ रखे कौन से छीज रखे ? जो एकसी अफ समथ दूंदी को रोखे। इसको हम नाम देंगे इस कार्ड। इसको हम Cn Point Group का नाम दे रही होते हैं। मैन चीजस हमारे पास तもう करें दूंदी का मतलब बता हूँ ISCARold इस के दूंदी को एकस्प्लेम ने कर सको। है यहां पर जो हम एक्जेंप्पल करें करें करेंगे एचत्री यो 3 है एक्जेंपल है इसको नाम देता बॉरिक ऍसेड बॉरिक अब इस बॉरिक एसड़ के स्टर्थर के ऊदिए सबसींप्रोंटर दर्मयान में बॊरुमीन होता है और यहां पर एक ओ इसके साथ इस साइड पर हमारे पास होता है सेम इसी तरह यहां पर ओ यहां पर एच होगा सेम इसी तरह हमारे पास यहां पर ओ यहां पर एच होता है यह हमारे पास असल में बोरी के सड़ के स्ट्रक्चर है क्यों हमने इसको बेंड क्यों बना है इसके बेंड बनाने की वज़ा यह होती है कि यहां पर अक्सिजिन के पास दो अलेक्ट्रोन पेर होते हैं यहां पर जिसके वज़ा हम इसका बॉंड थोड़ सा बेंड करके बना रहे हैं यहां पर भी यहां पर भी दो अलेक्ट्रोन पे कोई और आप operation perform करो मसला rotation के लावा इसके अंदर मैं यहां से plane गुजारता हूं कि इस साइड पर देखो यह बोर्ड मारक रखा है कि इस साइड से और इस साइड से यह दोनों बराबर हैं नहीं है तो यहां पर plane of symmetry मौजूद नहीं है इसके बाखर पर एक सर्बादं में हैं इस साइड पर जा रहे हैं इसके नहीं ही एकसिज डाओन नहीं है तो यहां यहां पर हमारे पास यह चाहश मोजूद नहीं है अब यहां से आप देखो एक्सेज कौन रुखना है कौन सा एक्सेज हैं हमें एक्सेज डाग्रने सेके ज्लिभा है यह मारे उस्ट होता है यह उसी होता है 120 डिग्री किसके लों जी एक्सिज के तो यह हमारे पास मॉलीक्यूल की स्टक्चर दोबारा फिर इसको वन नाम देता हूं इसको टू देता हूं इसको त्री देता हूं जैसे आप रोटेट करोगे तो हमारे पास रोटेट करने के बाद यह थू वाला आपका यहां पर चला जाएगा 120 डिग्री रोटेशन के बाद और आपको बता है यहां पर मैं निकालना चाहूं जी एक्सिज के रोटेशन करवाई है 120 डिग्री रोटेशन करवाई है इसलिए हम इसके न की बैलियो कर निकालेंगे तो 360 दिवाड़ेड बाई थीटा 360 कीतना है हमारे पास 360 थीट 2 कि इसके न इसके निक ने है बात आपने याद रिखनी है यह मर पास एक्जेम्पल अगी इसके अलावा हमारे पास सेकंड एक्जेम्पल है जो कापी दिवाल कार्वार्बॉनियम आइन ह 911 फिनायल कार्बॉनियम आयन यह भी हमारे पास एक्जेम्पल है इसके स्टक्चर आप चख कीजिएगा आपकी तक्रिब देख देख्राइब है और यहां पर फिनायल ग्रॉप लगा होता है यह एक फिनाइल ग्रोपब का यहाँ पर होगा यहाँ पहिता है एक फिनाइल ग्रोपबब का यहा पर इन होता है इस तरह करीए ट्राइल कारवान ही माईन है शहीं नहीं आफिए इस समेटरी के लए अशवाव here उश-बस सीमिटरिपन्टरr sainimento नहीं होता है तो यह बाई यह सिंपसी बाद याद रखनी है कि अगर किसी कंपाउंड में सी एंड जहावे भी नदर आ जाए तो आपने फोरन समझ लेना है कि यह हमारे पास ऐसा कंपाउंड है जिसके अधर एक्सिस उसमेटरी के लावा को और समेटरी मौझूद नहीं है एक्सिस